हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Expert Nursing Classes के इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, यदि मैं आपको कहूं कि AIIMS Jodhpur में आप लोग जॉब करना चाहेंगे तो कौन मना करेगा? कोई भी नहीं। सभी का होगा आंसर हाँ। जी हाँ, हम AIIMS Jodhpur के अंदर जॉब करना चाहते हैं। तो दोस्तों, आज का हमारा ये वीडियो AIIMS Jodhpur के अंदर जो नर्सिंग की वैकेंसी निकाली गई है उस वैकेंसी के बारे में बात करेंगे, जिसके अंदर जो नॉन फैकल्टी रिक्रूटमेंट है, इसके साथ ही डेपुटेशन बेसिस पे भी AIIMS Jodhpur में वैकेंसी निकाली गई है। और दोस्तों, तीसरी वैकेंसी की अपन बात करें तो यहाँ पे जो है रिसर्च के थ्रू भी वैकेंसी निकाली गई है। तो जी हाँ दोस्तों, AIIMS Jodhpur के अंदर जॉब करना हर किसी का एक ख्वाब होता है, सपना होता है कि मैं भी AIIMS Jodhpur के अंदर जाके काम करूं। तो दोस्तों, ये सपना आज आपका साकार होने वाला है। तो AIIMS Jodhpur ने बड़ी खुशखबरी आप लोगों के लिए दे दी है। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं, AIIMS Jodhpur की ऑफिशियल वेबसाइट पे मैं आ चुका हूं। AIIMS Jodhpur ने इस प्रकार से तीन तीन भर्तियां एक साथ निकाली है। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं नॉन फैकल्टी रिक्रूटमेंट के अंदर जो सीनियर नर्सिंग ऑफिसर के पद पे वैकेंसी निकाली गई है उसका नोटिस यहाँ पे अपन देख लेते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे जो है ये नोटिस चार मई को रिलीज हुआ था, जिसके अंदर सीनियर नर्सिंग ऑफिसर के निन्यानवे पद रखे गए हैं, जिसके अंदर लेवल एट के अनुसार आपको सैलरी मिलेगी। आपका बेसिक रहने वाला सैंतालीस हज़ार छः सौ और जो स्टार्टिंग सैलरी रहेगी नब्बे हज़ार से लेकर के एक लाख तक आपकी सैलरी इसके अंदर आपको मिलेगी। इसके अंदर क्वालिफिकेशन के अंदर बीएससी नर्सिंग और पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग के साथ में आपको तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए एज ए स्टाफ नर्स, वो भी दो सौ बेडेड हॉस्पिटल का। एज क्राइटेरिया आप देख सकते हैं, इक्कीस से जो पैंतीस साल तक के जो कैंडिडेट्स है इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। फॉर्म जो है आपका ऑनलाइन फिल किया जाएगा और जनरल ओबीसी और डब्ल्यू एस की तीन हज़ार रुपये इसमें फ़ीस रखी गई है और S C S T P W D की चौबीस सौ रुपये इसके अंदर एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई है। तो दोस्तों, यदि आप सीनियर नर्सिंग ऑफिसर के पद पे जॉब करना चाहते हैं तो यदि आप ये सब क्वालिफिकेशन आप रखते हैं तो इस वैकेंसी के अंदर आप फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी इसके अंदर AIIMS Jodhpur के अंदर सीनियर नर्सिंग ऑफिसर की पदों पे जो वैकेंसी निकाली गई है। इसका जो फॉर्म है आप देख सकते हैं, पंद्रह जून से पहले पहले आप जो है ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में हम बात करें डेपुटेशन बेसिस पे, और उसके बाद में डेपुटेशन के बारे में बात करने के बाद अपन जो प्रोजेक्ट के थ्रू वैकेंसी निकाली गई है, जिसके अंदर GNM भी अप्लाई करेंगे प्रोजेक्ट वाली में, है ना। अभी अपन बात करें डेपुटेशन वाली में, तो डेपुटेशन का क्या है तो देख लेते हैं। तो सबसे पहले इसका जो नोटिस है अपन यहाँ पे डाउनलोड कर लेते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये डेपुटेशन पे वैकेंसी निकाली गई है, जिसके अंदर कौन कौन से पद रखे गए हैं। यहाँ देख सकते हैं चीफ नर्सिंग ऑफिसर यानी C N O, nursing superintendent और डिप्टी नर्सिंग सुपरिटेंडेंट, इन पदों पर वैकेंसी निकाली गई है। ये वैकेंसी प्योरली डेपुटेशन बेसिस पे रखी गई है। तो आप यहाँ पे बात करें यहाँ पे चीफ नर्सिंग ऑफिसर की, तो चीफ नर्सिंग ऑफिसर के लिए जो क्वालिफिकेशन यहाँ पे मांगा गया है कि आप जो है Nursing officer of the state central government और स्टेशनरी बॉडी और autonomous body holding analog post on regular basis और with five year regular service in the post of in the relevant field in the P B three with grade pay of R S छियासठ सौ और with ten year of regular service in the post in relevant field in the P B three with grade pay R S चौवन सौ and possessing educational qualification of M S C nursing from Indian Nursing Council और रिक्वायर्ड इंस्टीट्यूट, है ना। आपके पास या तो एम एस सी नर्सिंग हो और इसके साथ ही आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी सीनियर नर्सिंग ऑफिसर के पदों पे, इस chief nursing sorry chief nursing officer के पद पे अप्लाई करना चाहता है तो उनके पास ये सब क्वालिफिकेशन होना अनिवार्य है ना। कोई भी इसमें से और और लगा हुआ है, मतलब कोई भी एक होनी चाहिए। नेक्स्ट अपन बात करें दोस्तों यहाँ पे नर्सिंग सुपरिटेंडेंट के पदों पे, तो नर्सिंग सुपरिटेंडेंट के पदों पे हम बात करें तो नर्सिंग सुपरिटेंडेंट के लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन मांगा गया है। ऑफिसर ऑफ द स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट और stationary autonomous bodies holding analogue post on a regular basis पे और डिप्टी असिस्टेंट नर्सिंग सुपरिटेंडेंट हो with five year regular service in the grade pay of चौवन सौ, यानी चौवन सौ के ग्रेड पे पे आपने यदि रेगुलरली असिस्टेंट नर्सिंग सुपरिटेंडेंट या डिप्टी नर्सिंग सुपरिटेंडेंट के पद पे पाँच साल के लिए रेगुलर सर्विस की है तो आप इस नर्सिंग सुपरिटेंडेंट वाले पद के अंदर डेपुटेशन बेसिस पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके अंदर तीन पद रखे गए हैं। नेक्स्ट अपन बात करें डिप्टी नर्सिंग सुपरिटेंडेंट की, जो कि डेपुटेशन बेसिस पे रहने वाली है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं सेम ही क्वालिफिकेशन मांगा गया है, खाली यहाँ पे जो है दो साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है असिस्टेंट नर्सिंग सुपरिटेंडेंट के, यानी आप ऑलरेडी असिस्टेंट नर्सिंग सुपरिटेंडेंट के पद पर काम कर रहे हो और आपको दो साल का एक्सपीरियंस हो गया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अंदर सोलह पद रखे गए हैं। ये जितनी भी वैकेंसी मैंने आपको बताई, chief nursing officer, nursing superintendent और डिप्टी नर्सिंग सुपरिटेंडेंट, ये सारी डेपुटेशन बेसिस पर रखी गई हैं। ये स्पेशली तीन साल के डेपुटेशन पीरियड के लिए रखी गई है। और दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको जो है इसका जो फॉर्म जो फिल करने के बाद में आपको थ्रू प्रॉपर चैनल अप्लाई करना है, यानी आपने जो भी जहाँ पे आप काम करें वहाँ पे पूरा जो है इन्फॉर्मेशन आपको देनी है और कुछ फॉर्म है जो आपको वहाँ से जो सीन मतलब वहाँ से साइन वाइन करवा करके आपको स्पीड पोस्ट भी करना पड़ेगा। ठीक है, कहाँ पे स्पीड पोस्ट करना है तो डिप्टी डायरेक्टर AIIMS Jodhpur राजस्थान, ये स्पीड पोस्ट करना है यहाँ पे तीस जून से पहले पहले। अब आपको देख सकते हैं कि मैं आपको बता दूं कि इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट तो आप सब लोग जानते ही हैं, वैसे फिर भी बता देता हूँ, W W dot AIIMS Jodhpur dot edu dot in पर जाकर के अप्लाई कर पाओगे आप। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि the complete advertisement, prescribed application format, certificate, cadre clearance certificate, integrity certificate, vigilance clearance, major और minor penalties available on the official website of the AIIMS Jodhpur की ऑफिशियल वेबसाइट पर ये सारे मिल जाएंगे। ठीक है, रिक्रूटमेंट ऑफ डेपुटेशन वाले के अंदर आप जा करके देख पाओगे।
ठीक है, तो ये आप ध्यान रखेंगे। और जब जो आप एनवेलोप, एनवेलोप के ऊपर ये चीज़ लिख देंगे, application for the post of, जो पोस्ट का नाम लिख देंगे ऑन डेपुटेशन बेसिस। तो ये चीज़ आपको कर देनी है यदि आप भी AIIMS Jodhpur के अंदर जॉब करना चाहते हैं। तो कौन कौन से सर्टिफिकेट चाहिए आप देख लेना, ये सब सर्टिफिकेट की आवश्यकता होगी। Cadre clearance, integrity, list of measure और vigilance clearance, attested photocopies of A C R A P R for last five years. तो ये सब सर्टिफिकेट्स की आपको आवश्यकता होगी जो आपके खुद के इंस्टीट्यूट से बनेंगे। ठीक है, तो ये आप यदि आप इसके अंदर जॉब करना चाहते हैं डेपुटेशन बेसिस पे तो आप इसके अंदर कर सकते हैं। अब हम बात कर रहे हैं जो रिसर्च के अंतर्गत वैकेंसी निकाली गई है उसके बारे में। तो देख सकते हैं अपन रिसर्च वाले ऑप्शन में जाते हैं और यहाँ पे जो जिसके अंदर GNM भी अप्लाई कर पाएंगे, तो आप देखेंगे तो ये है वैकेंसी जिसके अंदर GNM कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर पाएंगे। तो ये वैकेंसी जो है AIIMS Jodhpur ने कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे निकाली है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं एक प्रोजेक्ट के थ्रू वैकेंसी निकाली गई है, जिसके अंदर आप देखेंगे प्रोजेक्ट का नाम है प्रोजेक्ट स्टाफ नर्स और फीमेल के लिए स्पेशल निकाली गई है। एक ही पद है इसके अंदर, diploma in nursing and GNM वाले अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, और साथ में ही तीस साल यानी एज क्राइटेरिया कितना है, तीस साल। और यहाँ पे देख सकते हैं सैलरी जो इसमें मिलेगी इकतीस हज़ार पाँच सौ। तो यहाँ पे आपको मैंने बताई यहाँ पे जो वैकेंसी के बारे में, जिसके अंदर सबसे पहले अपन ने बात करी सीनियर नर्सिंग ऑफिसर पद पे, उसके बाद में अपन ने बात करी डेपुटेशन वाली भर्ती के बारे में, जिसके अंदर जो चीफ नर्सिंग ऑफिसर और उसके साथ ही जो नर्सिंग सुपरिटेंडेंट और जो डिप्टी नर्सिंग सुपरिटेंडेंट की वैकेंसी के बारे में बताया। अभी जैसे मैं आपको बता रहा हूँ जो लास्ट में प्रोजेक्ट के थ्रू वैकेंसी निकाली है जिसके अंदर GNM अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, सत्ताईस मई 2023 को मॉर्निंग में इंटरव्यू रखा गया है। ठीक है, वॉक इन इंटरव्यू। तो वहीं पे आपको जा कर के जो इसका फॉर्मेट है, बायोडाटा है, वो भर करके ले जाना है। डायरेक्ट भेजना भेजना नहीं है, खाली डायरेक्ट जिस दिन इंटरव्यू है, जैसे सत्ताईस मई को इंटरव्यू है तो सत्ताईस मई को इंटरव्यू के वहीं पे ये एड्रेस दे रखा है, recruitment section, second floor, medical college building, AIIMS Jodhpur. ठीक है, यहाँ पे आपको पहुँच जाना है अपना सारा बायोडाटा लेकर के और इसका जो फॉर्मेट है एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है, वो सब लेकर के आपको पहुँच जाना है। ठीक है, सत्ताईस मई को ये एप्लीकेशन फॉर्म दे रखा है, फॉर्मेट फॉर एप्लीकेशन, तो ये फिल करके ले जाना है डायरेक्ट वहीं पे, ठीक, या फिर वहाँ जाके फिल कर लेना आप लोग। तो ये सारी जानकारी मैंने बता दी है। यदि आप भी AIIMS Jodhpur के अंदर जॉब करना चाहते हैं तो आपके लिए ये मौका था जो कि मैंने आपको बता दिया है। यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर आपको ज़रूर से कर देना है, और यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन कॉल पर ज़रूर से दबा लेना है। मिलते हैं नेक्स्ट नए वीडियो के साथ। आज के इस वीडियो के अंदर इतना ही, धन्यवाद।